राजस्थान रॉयल्स और सन्राइजर्स हैदराबाद के बीच खेले गए आईपील के 28 में मैच में इस्टार बल्लेबाज जोस बटलर की तुफानी सतकी अपारी की बदोलत राजस्थान रॉयल्स ने सन्राइजर्स हैदराबाद को 55 रन से हरा दिया है इस सांदार जीत के साथ राजस्थान रॉयल्स के भी प्ले आप में पहुचने की उमीदें बरकरार हैं आपको बता देई इसे से पहले खेले गए पिछले 6 मैचों में इस्टार बल्लेबाज जोस बटलर का परदर्सन कुछ खास नहीं रहा था टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करने उतरी राजस्थान रॉयल्स की तरफ से बतार सलामी बल्लेबाज आए जोस बटलर पारी की पहली गेंच से एक अलग ही अंदाज में नजर आए हलाकि बटलर के साथ पारी की सुरुवात करने आए युवा बल्लेबाज एशेशवी जायसवाल 13 हर रन के निजी स्कोर पर चलते बने मात्र 17 हर रन पर पहला विकेट गवाने के बाद राजस्थान रॉयल्स की बल्लेबाजी दबाव में आ गई इसके बाद राजस्थान रॉयल्स की तरफ से तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आये कप्तान संजू शैम्शन और जोस बटलर ने ताबड तोड तुफानी बल्लेबाजी कर सनराइजर से हैदराबाद के गेदबाजों के पर खच्चे उड़ा दिये पारी के सत्रहवे ओवर में कुल 166 रन के स्कोर पर संजू शैम्शन आउट हुए लेकिन आउट होने से पहले संजू शैम्शन जोस बटलर के साथ मिलकर राजस्थान रॉयल्स की टीम को मजबूत इस्थिती में पहुँचा चुके थे शैम्शन के आउट होने के बाद बॉकलाय जोस बटलर संजू राइजर सहेदराबाद के गेदवाजों पर भोखे शेर की तरह तूट पड़े जी हाँ आपको बता दें जोस बटलर की ताबड तोड तुफानी बलेबाजी देखकर संजू राइजर सहेदराबाद के गेद बाज मैदान पर हीरो पड़े इग्यारह चोके और आठ शांदार छक्कों की मदद से जोस बटलर ने 124 रनों की बेहतरीन पारी खेली बटलर की आकरामक पारी के दम पर ही राजस्थान रोयल्स की टीम 220 रनों का विशाल स्कोर बनाने में काम्याब रही क्रिकेट विशेशग क्योंकि माने तो आने वाले मैचों में भी जोस बटलर की तुखानी बल्लेबाजी का दबदबार रहेगा